हेलो भैया, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करेंगे कार्यपत्रक 11 की, जो कि 6 नवंबर के लिए जारी किया गया है। ये कक्षा 6 का विज्ञान विषय का कार्यपत्रक है। यहाँ विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे और यहाँ पे अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। हमारा पाठ चल रहा है आपके विज्ञान की पाठ्य पुस्तक का पाठ सात, पौधों को जानिए। और आज हम जानने की कोशिश करेंगे पौधों के एक भाग यानी कि तने के बारे में। तो आइए जरा देखते हैं कि तने के बारे में कार्यपत्रक क्या कहता है। तना पौधों का वह भाग होता है जो जमीन के ऊपर रहता है। प्राय यह हरे रंग का होता है। ज़्यादातर पौधों में यह ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर जाता है। उसमें शाखाएं, पत्तियां, मूल एवं कलियां होती हैं। तने में वह स्थान जहां से पत्तियां निकलती हैं उसे पर्व संधि कहते हैं और इन दोनों पर्व संधियों के बीच के मार्ग को पर्व कहते हैं। तो ये क्या कह रहा है बच्चों कि ये भाग जो आपको दिख रहा है, यानी कि जमीन से ऊपर का भाग, ये जो सीधा भाग दिख रहा है, ये कहलाता है तना। यही भाग पत्तियों को, फूल को और फल को कई बार अपने साथ एकजुट बनाए रखता है। ये हर खाल में ऊपर की तरफ निकलता है, सीधा होता है और पूर्व संधिया और पूर्व के के द्वारा एक जगह से दूसरी जगह पे कनेक्शन बनाता है बच्चों। ठीक है बच्चों, आगे देखते हैं क्या लिखा है। दिए गए चित्र में दिखाए गए पौधों पर देखिए और उसके विभिन्न भागों को नोट करिए। यदि आपके घर में गमले में कोई पौधा लगा हो हुआ है तो उसके तने की पहचान करके करने का प्रयास कीजिए। तो बच्चों करना क्या है आपको कि एक तो ये फिगर तो मैंने आपको दिखा दी, चित्र तो आपने मैंने, मैंने आपको दिखा दिया। दूसरा क्या कर सकते हैं आप, आपके घर में अगर कोई पौधा हो तो उसे देख करके पहचान कर सकते हैं कि तना कहाँ पे है बच्चों। चलिए अगला देखते हैं। अगला है तना क्या कार्य करता है। तो तना हमारा कई कार्य करता है, जैसे कि आइए देखते हैं। पहला है पौधे को सीधा खड़ा करने में सहायक होता है। तो ये पहला कार्य क्या करता है, पौधे को सीधा खड़ा होने में सहायता प्रदान करता है। अगला है इसमें शाखाएं, पत्तियां, फूल एवं कलियां होती हैं। तो जैसा कि हमने अभी पढ़ा कि तना अपने साथ बांधे रखता है फूल को, पत्तियों को और कलियों को बच्चों। उससे अगला है पानी और खनिज को जड़ को जड़ों से पत्तियों और पौधों में अन्य भागों तक पहुंचाता है। तो ये काम क्या करता है, ये एक और काम, ये पानी और खनिज लवण को जड़ों से पत्तियों के अन्य भागों और पौधों तक पहुंचाने का काम करता है बच्चों। अगला है, भोजन की पत्तियों से पौधे के विभिन्न भागों में पहुंचाता है। तो भोजन को पत्तियों से विभिन्न भागों में पहुंचाने का काम बच्चों यही करता है। अगला है, कुछ पौधे कितने पौधों के लिए भोजन बनाते हैं, कुछ पौधे के तने पौधों के लिए भोजन बनाते हैं, जैसे कि नागफनी कैक्टस। तो क्या कह रहा है कि कुछ पौधे, कुछ जो पौधे हैं वो अपने तने के द्वारा ही भोजन बना लेते हैं, क्योंकि उनमें पत्तियां नहीं होती, जैसे कि कैक्टस का प्लांट बच्चों। ठीक है बच्चों, जिसे हम हिंदी में नागफनी का पौधा भी कहते हैं। चलिए जरा आगे देखते हैं। आगे बताता है, रीता ने सफेद फूल वाला एक छोटा सा पौधा लिया। उसने उसके तने को आधार से काट दिया और गिलास में रख दिया जिसमें नीली शाही वाला पानी भरा था। उसने इसे एक दिन के लिए छोड़ दिया। तो इसने किया क्या बच्चों, एक रीता एक बच्ची थी, उसने क्या किया कि जो तने वाला भाग है, यानी कि जमीन से ऊपर का जो भाग है, उसे यहाँ से काट लिया और एक सफ़ेद फूल वाले पौधे को एक गिलास पानी में रखा जिसका शाही वाला पानी, यानी शाही जैसा रंग था एक तरह से। तो एक दिन छोड़ दिया उसे वैसे ही। अगले दिन देखिए क्या होता है, अगले दिन उसने पाया कि पौधे के सफ़ेद फूल की पंखुड़ियों पर नीले रंग का निशान आ गया। तो उसने देखा क्या कि अगले दिन पौधे की सफ़ेद पंखुड़ियों पर नीले रंग का निशान आ गया है बच्चों। तो ऐसा क्यों हुआ, अब ये पूछ रहा है, सोचिए और उत्तर दीजिए ऐसा क्यों हुआ। तो पहली चीज़ आप समझ लीजिए बच्चों, हम लोगों ने ध्यान दिया था और पाया था कि जड़ें पत्ती और पौधों में अन्य भागों तक पानी और खनिज लवण पहुंचाने का कार्य करती है। यानी कि तना क्या काम करता है, जड़ों से पानी और खनिज लवण को पहुंचाने का काम करता है बच्चों। तो इसी वजह से जब क्या हुआ कि ये पानी रंगीन होने के कारण इसके साथ जो केमिकल थे या रसायन थे वह भी ऊपर पौधों में पहुंच गए बच्चों। ठीक है, और देखते हैं चलो क्या कहता है बच्चों। तना जड़ों से पानी का संचालन करता है। पानी में घुलने वाले खनिज पानी के साथ तने में ऊपर चले जाते हैं। तने में संकरी नालायक नलिकाएं होती हैं जिसके माध्यम से पानी और उसमें घुले लवण जड़ों से पत्तियों एवं अन्य भागों तक पहुंच जाते हैं। तो बच्चों क्या हुआ इसमें, इसमें जैसा कि मैंने अभी बताया आपको कि जड़ से पानी का संचालन होता है और वह खनिज लवण और पानी के रूप में एक स्थान से यानी नीचे से ऊपर तक पहुंच जाता है, क्योंकि संकरी नालिकाएं होती हैं किसमें बच्चों, तने में।
और ये वहाँ से घुले रूप, घुले घुले हुए रूप में, यानी पानी के साथ घुले हुए रूप में ही अन्य स्थानों तक भी पहुँच जाता है बच्चों। तो चलिए अब जरा आपके प्रश्न उत्तर देख लेते हैं बच्चों। पहला प्रश्न है, रिक्त स्थान भरें। पानी का संचालन डैश के माध्यम से होता है जो कि पौधे के तने में मौजूद होता है। तो पानी का संचालन संकरी नालिकाओं के माध्यम से होता है जो कि पौधे के तने में मौजूद होती है। ठीक है बच्चों। अगला है, तना पौधे में पानी और डैश का संचालन करता है जो कि पानी में घुल जाता है। तो, तो तना पानी, तना पौधे में पानी और खनिज खनिज लवण का संचालन करता है जो कि पानी में घुल जाता है। सफ़ेद फूल की पंखुड़ियों पर रंग के धब्बे देखने का कारण तने में मौजूद नलिकाओं द्वारा ग्लास में रंगीन पानी को प्रवाहित करना। तो इसका का मतलब क्या है कि तने से जो नलिकाएं थी उनने गिलास में रंगीन पानी को ऊपर प्रवाहित कर दिया था बच्चों। तो ये है हाँ। अगला है, तने के कोई दो कार्य लिखिए। तो तने का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है क्या है? पानी का पानी और खनिज लवण का जड़ों से संचालन करना। और दूसरा काम क्या हो सकता है? दूसरा मेन काम हो सकता है इसका ये वाला, पौधे के लिए भोजन बनाना, जैसे कि कैक्टस का पौधा करता है बच्चों। ठीक है बच्चों, तो बच्चों ये होगी आपकी वर्कशीट कंप्लीट। और आशा करता हूँ तो आशा करता हूँ बच्चों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.